छत्तीसगढ़ में समय से पहले मानसून के दस्तक इस तारीख से शुरू हो सकती है झमाझम बारिश। देश के कई राज्यों में भीषण गर्मी पड़ रही है, साथ ही छत्तीसगढ़ में भी भीषण गर्मी से लोगों का हाल बेहाल हो गया है। लेकिन इसी बीच गर्मी से राहत भरी खबर सामने आई है। मौसम विभाग के अनुसार इस साल छत्तीसगढ़ में समय से पहले मानसून दस्तक देने वाला है। बंगाल की खाड़ी में मानसून की शुरुआत हो चुकी है। सब कुछ ठीक रहा तो अठारह जून के आसपास दुर्ग संभाग में मानसूनी बारिश होगी। एक जून तक मानसून के केरल पहुंचने की संभावना है। अभी तक की स्थिति में अल नीनो भी सक्रिय नहीं है। ऐसे में इस साल मानसून समय पर पहुंच सकता है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 19 मई को मानसून के अंडमान निकोबार में पहुंचने की संभावना है। उसके बाद मानसून देश के अन्य हिस्सों की तरफ बढ़ेगा। वैसे तो हर साल अंडमान निकोबार में मानसून 22 मई तक आता है, लेकिन इस साल ये तीन दिन पहले ही दस्तक दे सकता है। छत्तीसगढ़ में दक्षिण पश्चिम मानसून के दस्तक देने की संभावना 12 से 15 जून के बीच मौसम विभाग ने जताई है। प्री मानसून की बात की जाए तो दक्षिण छत्तीसगढ़ यानी कि बस्तर के इलाके में पिछले दो से तीन दिनों तक हुई बारिश को ही प्री मानसून के रूप में माना जा रहा है। आने वाले दिनों में भी दक्षिण छत्तीसगढ़ में दो से तीन दिनों तक बारिश के आसार हैं। छत्तीसगढ़ में मानसून के दस्तक देने का पूर्वानुमान आईएमडी के द्वारा सप्ताह दस दिन के अंदर जारी किया जाएगा। वैसे तो पंद्रह से लेकर इक्कीस मई तक प्रदेश में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश होने के साथ ही तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अंधड़ चलने की भी संभावना जताई गई है। इस दौरान प्रदेश के उत्तरी और मध्य छत्तीसगढ़ में दो से तीन डिग्री तक अधिकतम तापमान में वृद्धि होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक जनक राम साहू ने बताया कि एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन मध्य प्रदेश और उसके आसपास एक दशमलव पाँच किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसके साथ ही दूसरा साइक्लोनिक सर्कुलेशन पूर्वी विदर्भ और उसके आसपास समुद्र तल से शून्य दशमलव नौ किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। एक तरफ पूर्वी विदर्भ से दक्षिण मध्य कर्नाटक तक शून्य दशमलव नौ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है, जिसके प्रभाव से छत्तीसगढ़ में आज से इक्कीस मई तक एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा होने के साथ ही गरज चमक के साथ तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अंधड़ चलने की संभावना है। इस दौरान उत्तर और मध्य छत्तीसगढ़ में अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की वृद्धि हो सकती है। दक्षिण छत्तीसगढ़ यानी कि बस्तर के इलाके में अधिकतम तापमान में विशेष परिवर्तन नहीं होगा। छत्तीसगढ़ के मौसम में उलटफेर का दौर जारी है। मौसम विभाग ने आज बस्तर, सुकमा, दंतेवाड़ा, कांकेर, कोंडागांव, बीजापुर, नारायणपुर जिले में बारिश के आसार जताए हैं। वहीं राजनांदगांव, बालोद, धमतरी और गरियाबंद जिले में गरज चमक के साथ अंधड़ चल सकती है। प्रदेश में अधिकतम तापमान में लगातार बढ़ोतरी का दौर भी जारी रहेगा। प्रदेश के उत्तर और मध्य क्षेत्र सरगुजा, बिलासपुर, रायपुर और दुर्ग संभाग के जिलों में दिन का तापमान दो से चार डिग्री तक बढ़ सकता है। वहीं प्रदेश के दक्षिण छोर यानी कि बस्तर संभाग के जिलों में अधिकतम तापमान में बदलाव नहीं होगा। मौसम विभाग ने कहा कि इससे पहले प्री मानसून के तहत मई के बचे हुए दिनों में पाँच से सात दिनों तक हल्की बारिश हो सकती है। फिलहाल तापमान में बहुत ज्यादा वृद्धि की संभावना कम है। मानसून से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।